Hello friends, this is SP. Welcome to अधिगम मंच. We are present here with another new session, Lakshya CTET 2020 Psychology. तो फ्रेंड्स यानी कि इस सीरीज़ में हम जो डिस्कस कर रहे हैं, हम यानी कि सी टेट फिफ्थ जुलाई को जो होने वाला है उसे टारगेट करके एक सीरीज़ कंटिन्यू की हुई है, जिसने हम जिसे हमने नाम दिया है Lakshya C ten C TET twenty twenty. तो फ्रेंड्स इस सीरीज़ में जो हम डिस्कस करने वाले हैं यानी कि शिक्षण शास्त्र, जो मनोविज्ञान का शिक्षण शास्त्र रहेगा उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यानी कि ये जो रहेगा Part-2, इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, आइए इसे देखते हैं। यानी कि सिद्धांत के रूप में रचनावाद। यदि हम रचनावाद यानी कि स्ट्रक्चरलिज्म की बात करते हैं तो सिद्धांत के रूप में किस तरह से अपना सिद्धांत प्रस्तुत करता है जो रचनावाद है, ठीक है, या संरचनावाद है। स्ट्रक्चरलिज्म, रचनावाद या संरचनावाद किस तरह से अपना सिद्धांत प्रस्तुत करता है तो देखते हैं। यानी सूचना को याद करने और पुनः स्मरण द्वारा जांच करने पर बल देता है, या फिर शिक्षक की प्रभुत्वशाली भूमिका पर बल देता है, या फिर अनुकरण की भूमिका केंद्रित है, या फिर डी की बात करते हैं तो दुनिया के बारे में अपना दृष्टिकोण निर्मित करने में विद्यार्थी की भूमिका पर बल देता है। तो फ्रेंड्स जब भी हम संरचनावाद या रचनावाद की बात करते हैं तो किस तरह से अपना सिद्धांत प्रस्तुत करता है, सूचना को याद करने और पुनः स्मरण द्वारा जांच करने पर बल देता है। तो फ्रेंड्स जब भी हम ए ऑप्शन की बात करते हैं तो याद करने जैसी बात कोई भी अप्रोच की, हम किसी भी अप्रोच की बात करें, चाहे वो व्यवहारवादी अप्रोच हो, संरचनावादी अप्रोच हो, या कॉग्निटिव यानी कि संज्ञानवादी अप्रोच हो, तो एजुकेशन के संबंध में यानी कि याद करने पर और पुनः स्मरण करने पर तो कतई भी बल नहीं देता। तो फ्रेंड्स ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ से हट जाता है। बी की बात करें, शिक्षा की प्रभुत्वशाली भूमिका पर बल देता है। तो फ्रेंड्स एक शिक्षक प्रभुत्वशाली कभी भी नहीं हो सकता, उसका जो बिहेवियर रहेगा यानी कि लोकतांत्रिक रहेगा, तो यहाँ से बी ऑप्शन भी हट जाता है। अनुकरण की भूमिका पर बल देता है, सिर्फ इंटोनेशन के जब भी हम अनुकरण की बात करते हैं तो फ्रेंड्स अनुकरण पर बल नहीं देता। तो फ्रेंड्स यानी कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो आंसर रहेगा डी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। डी कहता है दुनिया के बारे में अपना दृष्टिकोण निर्मित करने में शिक्षा शिक्षार्थी यानी कि स्टूडेंट्स की भूमिका पर बल देता है। जो एक स्टूडेंट से किस तरह से अपना दृष्टिकोण, अपनी अवधारणा यानी कि अपना एक कॉन्सेप्ट दुनियादारी के प्रति निर्मित करता है, अपना एक मौलिक सोच निर्मित करता है, इस तरह से संरचनावादी सिद्धांत कहता है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो ऑप्शन करेक्ट रहेगा वो रहेगा डी। नेक्स्ट आगे बढ़ जाते हैं, इसी के साथ ये रहा क्वेश्चन नंबर टू आज के लिए। Question number two, question number two कहता है यानी कि सृजनात्मक विद्यार्थी वह है। सृजनात्मक विद्यार्थी हम बात करते हैं यानी कि क्रिएटिव स्टूडेंट्स क्रिएटिव स्टूडेंट्स की कुछ विशेषताओं के बारे में बात हो रही है तो क्रिएटिव स्टूडेंट्स कौन से होते हैं? परीक्षा में हर बार अच्छे अंक प्राप्त करने के योग्य हैं, ठीक है। उन विद्यार्थियों को हम क्रिएटिव या सृजनात्मक कहेंगे जो हर बार परीक्षा में बहुत अच्छे अंक प्राप्त करते हैं, या फिर उनको कहेंगे जिनकी जो थिंकिंग होती है यानी कि पार्श्व लेटरल चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा है, या फिर ड्राइंग और पेंटिंग में बहुत विलक्षण है, या फिर हम बात करते हैं बहुत बुद्धिमान है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ए ऑप्शन की बात करते हैं। ए ऑप्शन कहता है कि परीक्षा में हर बार अच्छे अच्छे अंक प्राप्त करने वाला स्टूडेंट्स जो होता है क्रिएटिव नहीं होता। ड्राइंग और पेंटिंग में बहुत विलक्षण होता है। ऐसा भी नहीं जो बच्चे ड्राइंग और पेंटिंग में बहुत विलक्षण होते हैं उनको हम क्रिएटिव कहेंगे या बहुत बुद्धिमान होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो ऑप्शन की बात करते हैं, B option would be correct. Option B जो बिल्कुल करेक्ट रहेगा, ये कहता है कि वो विद्यार्थी, वो स्टूडेंट जिनके पास यानी कि लेटरल चिंतन और समस्या समाधान, जो बच्चे समस्या समाधान में बहुत अच्छे होते हैं, लेटरल थिंकिंग चिंतन में बहुत अच्छे होते हैं। लेटरल थिंकिंग का मतलब यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स यानी कि क्वेश्चन नंबर टू का जो ऑप्शन है बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। अब हम बात कर लेते हैं यानी कि लेटरल थिंकिंग। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो लेटरल थिंकिंग की बात करते हैं, पार्श्व पार्श्व चिंतन, लेटरल जो थिंकिंग है, तो फ्रेंड लेटरल थिंकिंग की जब भी हम बात करते हैं उसका संबंध सीधा सीधा क्रिएटिविटी से है, ठीक है, यानी क्रिएटिविटी क्रिएटिव से है। संरचना यानी कि जो क्रिएटिव बच्चे होते हैं, जो क्रिएटिव करते हैं, जो सृजनात्मक बच्चे होते हैं, उसका संबंध यानी कि लेटरल थिंकिंग से है। तो फ्रेंड्स लेटरल थिंकिंग की जब भी हम बात करते हैं तो लेटरल थिंकिंग होती क्या है, जो पार्श्व चिंतन है वो होता क्या है, उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स एक इस तरह का मैनर या manner of solving problems using an indirect and creative approach. तो फ्रेंड्स एक ऐसा मैनर जिसमें जो स्टूडेंट या विद्यार्थी कोई भी व्यक्ति है अपनी इनडायरेक्ट अप्रोच या फिर क्रिएटिव अप्रोच, अपनी क्रिएटिविटी, अपनी सृजनात्मकता के अनुसार किसी भी समस्या का समाधान कर पाने में जो सफल होता है, उसकी जो थिंकिंग होती है या उसका चिंतन होता है, उसे हम लेटरल थिंकिंग या पार्श्व चिंतन कहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पार्श्व चिंतन का संबंध यानी कि डाइवर्जेंट थिंकिंग से है। डाइवर्जेंट थिंकिंग भी ये कहती है कि एक किसी समस्या का जो डिफरेंट डिफरेंट वे में सॉल्यूशन निकाल पाता है, तो इसका संबंध सीधा सीधा क्रिएटिविटी से है। तो फ्रेंड्स ये रही एक बात यानी कि लेटरल थिंकिंग की। अब हम नेक्स्ट एक और बात कर लेते हैं। तो यानी कि 1967 में सबसे पहले ये जो टर्म निकल कर आई लेटरल थिंकिंग, ठीक है, यानी कि डाइवर्जेंट थिंकिंग, क्रिएटिव थिंकिंग से जो इसका संबंध है, तो इस ये जो टर्म सबसे पहले जो दी उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो ये दी एडवर्ड एडवर्ड डी बोनो का संबंध लेटरल थिंकिंग से है। तो फ्रेंड्स ये याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस क्वेश्चन से तीन बात निकल कर आती हैं। तो क्रिएटिव स्टूडेंट्स वो होते हैं जो समस्या समाधान करने में यानी सफल होते हैं, ठीक है, और उनकी जो थिंकिंग होती है लेटरल होती है, और लेटरल थिंकिंग का जो संबंध होता है यानी कि जो टर्म दी वो थी 1967 यानी कि उन्नीस सौ सड़सठ में एडवर्ड डी बोनो। तो एडवर्ड डी बोनो का जब भी सम नाम आए या फिर लेटरल थिंकिंग का नाम आए तो आपके जहन में बिल्कुल से याद आ, आ जाना चाहिए कि 1967 एडवर्ड डी बोनो का संबंध लेटरल थिंकिंग से, लेटरल थिंकिंग का संबंध क्रिएटिविटी से है और हम डाइवर्जिंग डाइवर्जेंट थिंकिंग की बात करते हैं तो उसका संबंध भी यानी कि लेटरल थिंकिंग या क्रिएटिविटी से है। तो फ्रेंड्स ये रही एक बात, यानी कि क्वेश्चन नंबर हमने डिस्कस किया, यानी कि क्वेश्चन नंबर टू का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड। ये रहा क्वेश्चन नंबर थर्ड। अवधारणा का विकास मुख्य रूप से स्पेस का हिस्सा है। जो अवधारणा, कोई भी बच्चा अपनी एक अवधारणा बनाता है, ठीक है, कोई भी अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करता है, यानी कि जो एक अवधारणा बनाता है अपने माइंड में, अपने कॉग्निटिव, अपने संज्ञान के अकॉर्डिंग, तो उसका हिस्सा किस, मतलब किस चीज़ का हिस्सा है? शारीरिक विकास का, सामाजिक विकास का, संवेगात्मक विकास का या बौद्धिक विकास का। तो फ्रेंड्स जब भी किसी भी व्यक्ति या किसी भी बच्चे के माइंड में अब यानी कि अवधारणा का जन्म होता है, अवधारणा मतलब अपने चिंतन, ठीक है, अपने विचार, अपने जो मौलिक विचार हैं उसके प्रति किसी भी चीज़ को लेकर वो अपनी अवधारणा, एक अपना मौलिक विचार तैयार करता है। तो फ्रेंड उसका जो संबंध होता है उसके कॉग्निशन से होता है। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि जो अवधारणा का जो विकास है मुख्य रूप से जो पार्ट है या भाग है वो है बौद्धिक विकास का। इसे हम यानी कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट या फिर हम बौद्धिक विकास कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट यानी कि फोर। ये रहा क्वेश्चन नंबर फोर। व्यक्तिगत विद्यार्थी या व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से स्पेस में भिन्न होते हैं। तो मतलब जो व्यक्तिगत विद्यार्थी होते हैं या फिर हम बात करें इंडिविजुअल डिफरेंसेस जो होता है वो किस चीज़ के आधार पर हम कह सकते हैं, यानी कि विकास क्रम में भिन्न होते हैं, ठीक है, या फिर हम बात करें विकास की सामान्य क्षमता में भिन्न होते हैं या फिर बुद्धि एवं विकास के सिद्धांतों में भिन्न होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा, यानी कि विकास की जो दर होती है, जब दो बच्चों की जब भी हम बात करते हैं या और अलग कई बच्चों की बात करते हैं या दो बच्चों की बात करते हैं तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस किस तरह से पाया जाएगा। तो यानी कि उनकी जो विकास की दर है, रेट ऑफ डेवलपमेंट जो रहेगा वो डिफरेंस रहेगा। चाहे विकास क्रम है वो भी सेम चलता है, ठीक है, विकास की सामान्य क्षमता है वो भी सेम चलती है, बुद्धि एवं विकास के जो सिद्धांत है वो भी एक निश्चित डायरेक्शन में चलते हैं, लेकिन जो विकास की ऑल ओवर जो रेट ऑफ डेवलपमेंट है यानी विकास की जो दर है वो डिफरेंट रहेगी। तो इस तरह से हम व्यक्तिगत शिक्षार्थी को एक दूसरे से भिन्न मानते हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर का डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट यानी कि क्वेश्चन नंबर फाइव। ये रहा इस सीरीज का क्वेश्चन नंबर फाइव। बच्चे के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए, यानी कि बच्चे के विकास को सुनिश्चित करने के लिए उसका स्वस्थ शारीरिक विकास एक महत्वपूर्ण है। यानी कि किसी बच्चे का यदि हमें विकास सुनिश्चित करना है तो उसका जो फिजिकल डेवलपमेंट है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। क्यों?
ठीक है, क्योंकि जो फिजिकल डेवलपमेंट है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों है, क्योंकि ऑल ओवर विकास को यदि सुनिश्चित करना है तो, यानी कि ये जो कथन है सही है क्योंकि विकास क्रम में शारीरिक विकास सबसे पहले स्थान पर आता है। या फिर बी की बात करते हैं सही है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों के साथ अंतर संबंधित है। या फिर सी ऑप्शन की तरफ चलते हैं गलत है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों को किसी भी प्रकार प्रभावित नहीं करता। या फिर डी ऑप्शन गलत हो सकता है क्योंकि विकास नितांत व्यक्तिगत मामला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे डी ऑप्शन के तरफ यानी कि डिस्कस करते हैं गलत है। तो फ्रेंड्स गलत तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता क्योंकि अरस्तु ने भी कहा है कि स्वस्थ मस्तिष्क में ही स्वस्थ यानी कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है। तो कुल मिला के डेवलपमेंट का जो संबंध है फिजिकल डेवलपमेंट से तो बिल्कुल है ही है, क्योंकि जब तक एक व्यक्ति एक बच्चा स्वस्थ नहीं होगा तो उसके ऑल ओवर जो डेवलपमेंट है, चाहे वो मेंटल डेवलपमेंट हो, चाहे लैंग्वेज डेवलपमेंट हो, चाहे कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो, चाहे संवेगात्मक विकास हो, किसी भी तरह का कोई भी विकास हो, वो शारीरिक विकास से संबंधित होते ही होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्योंकि विकास नितांत व्यक्तिगत मामला व्यक्तिगत मामला नहीं है, क्योंकि फिजिकल डेवलपमेंट से उसका कहीं ना कहीं ये निश्चित ही संबंध होता है। तो डी ऑप्शन यहाँ से हट जाएगा। सी की बात करें गलत है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों से किसी प्रकार प्रभावित नहीं करता, बिल्कुल करता है जी। सी ऑप्शन भी यहाँ से हट जाएगा। बी की बात करते हैं यदि हम, सही है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों के साथ अंत संबंधित है, बिल्कुल B option would be correct, बिल्कुल सही बात है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों से अंत संबंधित है, इंटर रिलेशन कुल मिला के जो शारीरिक, जब भी हम यानी कि विकास के क्षेत्रों की बात करते हैं तो विकास डिफरेंट डिफरेंट वे में होता है, प्रत्येक विकास के क्षेत्र का संबंध एक दूसरे से होता है, कुल मिला के वो इंटर रिलेटेड होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे फिजिकल डेवलपमेंट की बात करें तो ऑल ओवर जो डेवलपमेंट है उसका संबंध फिजिकल डेवलपमेंट से होता है। तो फ्रेंड्स यानी कि क्वेश्चन नंबर फाइव का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। ए को देख लेते हैं, सही है क्योंकि विकास क्रम में शारीरिक विकास सबसे पहले स्थान पर आता है। तो यहाँ पे पहले स्थान की बात की गई, सबसे पहले स्थान पर या दूसरे स्थान पर या लास्ट स्थान की बात नहीं होती। कुल मिला के जो फिजिकल डेवलपमेंट के एस्पेक्ट्स होते हैं वो एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होते होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर जो फिफ्थ है उसका जो B option would be correct and हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स, इरफान खिलौनों को तोड़ता है। इरफान नाम का एक बच्चा है जो अपने खिलौनों को तोड़ता है और उसके पुर्जों को देखने के लिए उन्हें अलग-अलग कर देता है। उसके पुर्जों को देखने के लिए वो अलग-अलग करता है। ठीक है, उनके साथ वो अपनी मतलब खेल रहा है बच्चा और उसने खिलौना तोड़ दिया और उसके पुर्जे जो होते हैं वो अलग-अलग कर दिए। आप क्या करेंगे? तो इस कंडीशन में मतलब इस तरह आप उसे ऑब्जर्व कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे, यानी कि उसके जिज्ञासु स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे और उसकी ऊर्जा को सही दिशा में संचारित करेंगे, या फिर उसे समझाएंगे कि खिलौनों को कभी तोड़ना नहीं चाहिए, या फिर इरफान को खिलौनों से कभी भी नहीं खेलने देंगे, या फिर उस पर हमेशा नज़र रखेंगे। तो फ्रेंड्स यानी कि उस पर हमेशा नज़र रखेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि, कि बच्चा है तो खिलौनों से खेलेगा, खेलेगा तो खिलौनों को तोड़ेगा भी और उनको सही तरीके से रखना भी सीखेगा। तो डी ऑप्शन हट से हट जाता है। सी की बात करें, इरफान को खिलौनों से कभी भी नहीं खेलने देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं क्योंकि बच्चे तो खिलौनों से खेलेंगे ही भाई, कोई बुजुर्ग लोग तो खिलौने से खेलेंगे नहीं। उसे समझाएंगे कि खिलौनों को कभी नहीं तोड़ना चाहिए, बिल्कुल उसे समझाएंगे, ये तो अच्छी बात है, समझाना चाहिए, खिलौने नहीं तोड़ना चाहिए because महंगे आते हैं, वो तो उसके पेरेंट्स को पता है कितने महंगे खिलौने आते हैं। यदि हम ए की बात करते हैं तो यानी कि बी सी डी तीनों ऑप्शन हट जाते हैं, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, उसे हम डिस्कस कर लेते हैं, यानी उसके जिज्ञासु स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे। कुल मिला के उसके अंदर एक क्यूरियोसिटी है कि खिलौने को तोड़ने के बाद वो ये ऑब्जर्व करने की कोशिश कर रहा है कि किस किस तरह के इसके पार्ट्स हैं, जो औजार हैं, कहाँ कहाँ काम करते हैं, मतलब थोड़ी सी एक समझ विकसित कर रहा है, तो उसकी जो ऊर्जा है उसे सही दिशा में संचारित करेंगे। कुल मिला के उस चीज़ से आप इस चीज़ का आकलन तो कर ही सकते हैं कि बच्चा जिज्ञासु है, तो उसकी जिज्ञासा को हम स्टडी में लगा सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग वे में लगा सकते हैं, यानी कि सही दिशा आपको निर्धारित करनी है, बच्चा इस चीज़ को नहीं जानता। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सिक्स का ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट, यानी कि क्वेश्चन नंबर सेवन। तो फ्रेंड्स ये जो सीरीज़, हाँ क्वेश्चन नंबर सेवन को हम डिस्कस करेंगे, उससे पहले एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा। ये जो सीरीज़ है यानी कि सी Lakshya CTET 2020, यानी कि चाइल्ड Psychology मनोविज्ञान की सीरीज, इसमें Pedagogy संबंधित हम महत्वपूर्ण क्वेश्चंस कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स इस सीरीज़ का ये Part-2 रहेगा, इससे पहले हम पार्ट वन कर चुके हैं। तो ये सीरीज़ जो है फ्रेंड्स यानी कि सीडीपी की अंडरस्टैंडिंग को बेहतर बनाने के लिए बिल्कुल लास्ट तक रहेगी, यानी कि फिफ्थ जुलाई तक ये सीरीज़ कंटिन्यू चलती रहेगी। फ्रेंड्स यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल अधिगम मंच को जाकर आप सब्सक्राइब कर लें और उसका बेल आइकन प्रेस कर देंगे कि हर वीडियो का नोटिफिकेशन ज़रूर से मिलता रहे। तो हम अपने अधिगम मंच पर यानी कि CTET का जो टारगेट लेकर चल रहे हैं इस तरह से, यानी कि 120 प्लस का टारगेट है। यदि आप हमारे अधिगम मंच से जुड़ते हैं तो निश्चित ही आप यानी कि उस टारगेट तक पहुंच पाने में सफल होंगे। तो फ्रेंड्स यानी कि क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। बच्चे के विकास के सिद्धांतों को समझना शिक्षक की सहायता करता है, यानी कि जो प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट होते हैं किसी भी बच्चे के, यानी कि जो विकास के सिद्धांत उनको समझना चाहिए। एक टीचर है यदि क्लास में पढ़ाने जा रहा है तो उसे ये सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि उसे ये पता है कि किस तरह से बच्चे में डेवलपमेंट होता है और उसके कौन-कौन से प्रिंसिपल्स हैं, तो वो एक टीचर को किस तरह से सहायता करेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ, यहाँ पे ऑप्शन देखेंगे अब हम। ए ऑप्शन कहता है शिक्षार्थियों को क्यों पढ़ाना चाहिए, यह औचित्य स्थापित करने में, यानी कि जो विकास के सिद्धांत हैं ये पढ़ाने, ये शिक्षक की हेल्प करेंगे कि शिक्षार्थियों को क्या पढ़ाना चाहिए, या फिर बी ऑप्शन शिक्षार्थियों की भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावित, प्रभावी रूप से संबोधित करने में, या फिर शिक्षार्थियों के सामाजिक स्तर को पहचानने में, या फिर शिक्षार्थियों की आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचानने में। तो फ्रेंड्स आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचानने में जो विकास के सिद्धांत है वो किसी तरह से हेल्प नहीं कर सकते, तो डी ऑप्शन बिल्कुल हट जाएगा। फ्रेंड्स, किसी भी क्वेश्चन को करने से पहले आप क्वेश्चन को बेहतर तरीके से समझने के बाद उसके ऑप्शन को सबसे पहले उन ऑप्शंस को देखना चाहिए जो वहाँ से बिल्कुल यानी क्वेश्चन से कोरिलेट नहीं कर रहे, उनको हटा देना चाहिए। तो हमने यहाँ पे हटा दिया, डी ऑप्शन बिल्कुल हट जाएगा। अब हम चलते हैं, यानी कि हमारे पास तीन ऑप्शन बचते हैं, तीन में से हमको चूज करना होगा। अब सी की तरफ चलते हैं, शिक्षार्थी के सामाजिक स्तर को पहचानने में। तो फ्रेंड्स, शिक्षार्थी के यानी स्टूडेंट के सामाजिक स्तर को पहचानने में उसका जो विकास के सिद्धांत है वो किसी तरह से हेल्प नहीं कर सकते, यानी कि सी भी हट जाता है। यदि हम बात करें बी ऑप्शन की तरफ, शिक्षार्थियों के भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में, तो फ्रेंड्स बी ऑप्शन करेक्ट हो सकता है, लेकिन अब हम एक और देख रहे थे शिक्षार्थियों को क्यों पढ़ाना चाहिए औचित्य स्थापित करने में। तो फ्रेंड्स, शिक्षार्थियों को क्यों पढ़ाना चाहिए, इस औचित्य को स्थापित करने में उसके जो विकास के सिद्धांत किसी तरह से हेल्प नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स, हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे इस क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर सेवन का बी ऑप्शन बिल्कुल मतलब एक बचता है। अब ये करेक्ट क्यों है इसको और देख लेते हैं। शिक्षार्थियों के विभिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में, तो विद्यार्थियों की यानी कि अधिगम शैली किस तरह से उसके जो स्किल्स हैं, किस तरह से बच्चा सीखता है, ठीक है, प्रत्येक बच्चा डिफरेंट डिफरेंट तरीके से सीखता है, उसकी अलग से रुचि होती है, इंटरेस्ट होता है और उसकी क्यूरियोसिटी, ठीक है, उसका जो गति होती है अलग अलग तरीके से होती है। तो किस तरह से बच्चा सीखता है इस चीज़ को प्रभावी रूप से संबोधित करने में जो फिजिकल यानी कि प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट है, विकास के सिद्धांत है, वो एक टीचर की हेल्प करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो रहेगा क्वेश्चन नंबर एट ये रहा। क्वेश्चन नंबर एट कहता है प्रत्येक विद्यार्थी या प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट है। बिल्कुल करेक्ट बात है, क्योंकि हर एक बच्चे के अंदर अपनी अपनी एक विशेषता होती है, एक स्पेशलिटी होती है, ठीक है, प्रत्येक मतलब कुछ ना कुछ उसमें स्किल्स या टैलेंट होता ही होता है। तो इसलिए हम कह सक कहते हैं कि प्रत्येक विद्यार्थी स्वयं में विशिष्ट होता है। इसका अर्थ, इसका जो अर्थ क्या है, हम किस आधार पर कह सकते हैं कि प्रत्येक विद्यार्थी अपने आप में विशिष्ट है। तो फ्रेंड्स, ए ऑप्शन कहता है सभी शिक्षार्थियों के लिए एक समान पाठ्यचर्या संभव नहीं है, ठीक है, ये बात बिल्कुल सही है। तो ये जो बात हो गई पाठ्यचर्या से संबंधित है फ्रेंड्स, यहाँ पे शिक्षार्थी की कोई विशेषता नहीं बता रही, तो यहाँ पे ए ऑप्शन को हम बिल्कुल हटा देंगे, ए ऑप्शन यहाँ से कट हो गया। बी की बात करते हैं, एक विषम रूपी कक्षा में शिक्षार्थियों की क्षमताओं को विकसित करना असंभव है। विषम रूपी जो कक्षा है तो शिक्षार्थियों के जो क्षमता है उनको विकसित करना असंभव है, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि शिक्षा जो होती है विषम रूपी ही होती हैं। प्रत्येक यानी कि हर कक्षा में जो बच्चे होते हैं सेम लेवल के नहीं होते, उनका लेवल अलग होता है, उनकी क्षमता अलग होती है, उनकी रुचि अलग होती है, ठीक है, मंदबुद्धि होता है, प्रभावशाली यानी प्रतिभाशाली होता है, तो कुल मिला के आई को लेवल अलग अलग होता है। तो कुल मिला के यहाँ से बी ऑप्शन भी हट जाता है। यदि हम सी की बात करें, कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं, ठीक है, रुचियों और प्रतिभाओं में एक समान नहीं होता। डी की बात करें, शिक्षार्थियों में न तो कोई समान समान विशेषताएं होती हैं और न ही नहीं उसके लक्ष्य समान होते हैं। तो फ्रेंड्स सही बात है, ना तो समान विशेषता होती ना लक्ष्य समान होते हैं। तो फ्रेंड्स यानी कि प्रत्येक बच्चा जो विशिष्ट होता है उसका करेक्ट ऑप्शन की बात करेंगे, कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यता, रुचियों और प्रतिभा में समान नहीं होते। तो फ्रेंड्स यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। उनकी योग्यता, प्रत्येक बच्चे की योग्यता अलग होती है, रुचि अलग होती है और उनकी जो प्रतिभा है वो अलग होती है। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट रहेगा। तो प्रत्येक बच्चे की योग्यता अलग होती है, रुचि अलग होती है और प्रतिभा अलग होती है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि प्रत्येक स्टूडेंट्स अपने आप में एक विशिष्ट है या प्रत्येक बच्चा अपने आप में विशिष्ट प्रतिभा रखता है। फ्रेंड्स ये रहा क्वेश्चन नंबर एट, एट का जो ऑप्शन होता है सी बिल्कुल करेक्ट होता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट यानी कि क्वेश्चन नंबर नाइन, पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पुरुष जो होते हैं यानी कि लड़के लड़कियों की अपेक्षा ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं, यह कथन, यह कथन किस बात को निर्धारित करता है, किस बात पर ज़्यादा बल देता है? लैंगिक पूर्व पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, बुद्धि के विभिन्न पक्षों के लिए सही है या फिर सही है या फिर सही हो सकता है। तो फ्रेंड्स जब भी हम बात करते हैं मेल और फीमेल की, एक लड़की और लड़का की, तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी किसी भी आधार पर यह निश्चित नहीं किया जा सकता कि लड़का ज़्यादा बुद्धिमान है या लड़की ज़्यादा बुद्धिमान है। फ्रेंड्स प्रत्येक बच्चे की अपनी अपनी इंडिविजुअल डिफरेंसेस, अपनी योग्यताएँ, अपनी रुचियाँ, अपनी प्रतिभा अलग-अलग होती हैं। ठीक है, कोई मैथमेटिक्स में अच्छा है, कोई आर्ट्स में अच्छा है, कोई एथलीट है यानी कि स्पोर्ट्स में अच्छा है। ठीक है, किसी का फिजिकल डेवलपमेंट बहुत बेहतर हो रहा है, किसी का कॉग्निटिव डेवलपमेंट बहुत अच्छा हो रहा है। तो ये तो बिल्कुल कह ही नहीं सकते कि लड़की अच्छी होती हैं या इंटेलिजेंट होती हैं या लड़के ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं। तो फ्रेंड्स यानी कि ये सही कतई भी नहीं हो सकता, ये सही बिल्कुल नहीं, बुद्धि के विभिन्न पक्षों के लिए सही कतई भी सही नहीं है भाई। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा, ये लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, यानी कि जो जेंडर है, जो एक सामाजिक संरचना है, समाज ने ये निर्धारित किया है कि ये लड़की है और एक लड़का है। ठीक है, जन्म के बाद जब बच्चे का जन्म होता है या बच्चा गर्भ में होता है तो ठीक है, उसे खुद भी नहीं पता होता जन्म के बाद भी कि लड़के लड़का में वो सबसे पहले आपने देखा होगा बच्चे एक दूसरे में आपस में मिलकर रहते हैं। तो लैंगिक पूर्वाग्रह यानी कि जो जेंडर की बात करता है, सोसाइटी करती है, सामाजिक संरचना निर्धारित की गई है कि यह लड़की या लड़का है, और इस तरह से ऐसा माना जाता है सोसाइटी में कि पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं, लेकिन ये कतई सही नहीं है। सिर्फ ये लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, सिर्फ लड़की और लड़का में भेद को प्रदर्शित करता है हमारी सोसाइटी में, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सीधा सीधा आप कह सकते हैं कि ये लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, इंपॉर्टेंट, यानी कि ना तो लड़की को हम कह सकते हैं कि ज़्यादा बुद्धिमान होती है, ना फिर हम लड़के को, तो सिर्फ ये लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट यानी कि क्वेश्चन नंबर टेन, इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन रहेगा।
यानी कि Lakshya CTET 2020 Psychology Part-2, इसमें हम 10 क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स यानी कि लास्ट क्वेश्चन रहेगा, क्रिस्टीना अपनी कक्षा को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाते हैं। क्रिस्टीना नाम की एक टीचर है, अपने स्टूडेंट्स को यानी कि एक टूर पर ले जाती है, ठीक है, भ्रमण कराने के लिए ले जाती है और वापस आने पर अपने विद्यार्थियों के साथ भ्रमण पर चर्चा करती है, ठीक है। वापस विद्यालय में आने के बाद जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ एक डिस्कशन करती है। यह जो डिस्कशन है किसकी ओर संकेत करता है, तो इस तरह का डिस्कशन किसकी ओर संकेत करेगा? फ्रेंड्स दोबारा से क्वेश्चन को समझने की कोशिश करें। क्रिस्टीना नाम की, क्रिस्टीना नाम की एक टीचर है, अपने स्टूडेंट्स को क्षेत्र भ्रमण यानी किसी भी कोई भी एक क्षेत्र हो सकता है, मान के चलो वो लाल किला घुमाने ले जाती है, ठीक है, और वापस आने के बाद स्टूडेंट से कहती है कि उस भ्रमण पर चर्चा करो, आपने वहाँ पर क्या-क्या चीज़ देखी, कौन-कौन सी चीज़ ऑब्जर्व करी, ठीक है, कुछ-कुछ हिस्टोरिकल एस्पेक्ट्स आपने समझने की कोशिश करी। तो यह जो करता है किस ओर संकेत करता है, यानी आकलन के लिए सीखना, ठीक है, या फिर आकलन का सीखना। सी ऑप्शन की तरफ चलें, सीखने का आकलन, ठीक है, यानी असेसमेंट या फिर सीखने के लिए आकलन। तो फ्रेंड्स आकलन के लिए सीखना यानी आकलन के लिए सीखना नहीं है ये, क्योंकि पहले आकलन करा जा रहा है फिर सीख रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आकलन के लिए सीखना नहीं कह सकते। आकलन कहाँ सीखना, ये आकलन का सीखना भी नहीं है, ये सीखने का आकलन, सीखने का आकलन भी नहीं है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा, यानी कि सीखने के लिए आकलन। किसी भी मॉन्यूमेंट पर, किसी भी टूर या क्षेत्र भ्रमण पर कोई स्टूडेंट जाता है, उनके साथ जो डिस्कशन होता है, ठीक है, यानी कि उस चीज़, उस क्षेत्र भ्रमण में क्या क्या स्टूडेंट्स ने सीखा उस पर डिस्कस टीचर और स्टूडेंट्स के बीच होता है। इस तरह से वो बहुत सारी चीज़ें निकल कर आती हैं, बच्चे अपने अपने पक्ष रखते हैं, ठीक है, और कुछ जो सीखने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स उसको कहते हैं हम यानी कि डी ऑप्शन, यानी सीखने के लिए आकलन। इस तरह का जो आकलन रहता है वो सीखने का आकलन रहता है। तो फ्रेंड्स यानी कि इस क्वेश्चन की लैंग्वेज को डिफरेंट तरीके से घुमा घुमा के पूछता है आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये चीज़ याद रखना कि जब भी कोई भी स्टूडेंट यानी कि किसी क्षेत्र विशेष पर जाता है और उसके बाद यानी कि उसके बाद जो डिस्कशन होता है, पहले ऑब्जर्वेशन करता है, उसके बाद जो डिस्कशन होता है उसे हम कहते हैं यानी कि सीखने के लिए आकलन। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 10 का डी आंसर बिल्कुल करेक्ट रहेगा। तो फ्रेंड्स आई होप ये सीरीज आपको हेल्प करेगी, CDP Pedagogy से संबंधित आपके जो अंडरस्टैंडिंग उसे बेहतर बनाएगी, ऐसी मैं आशा करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो सीरीज, इस सीरीज़ को देखने के लिए आपका बहुत बहुत thank, keep supporting, keep learning. यदि आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना चाहते हैं तो इस सीरीज़ को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, ठीक। तो इस सीरीज़ को यहीं पर वाइंड अप करते हैं। That was S P Singh signing off.